क्या आप कभी गर्मी के दिनों में समुद्र के किनारे गए हैं? आपने निश्चित अनुभव किया होगा कि समुद्र के तट की रेती की अपेक्षा पानी ठंडा होता है। डामर का रास्ता रेती से ज्यादा गर्म होता है। इन्हें सूरज की उष्णता समान रूप में ही मिलती है, फिर भी इन सबके इस अजीब व्यवहार का क्या कारण हो सकता है? आपको इस कारण को जानने के लिए समुद्र के तट पर जाने की आवश्यकता नहीं है। हम दो समान आकार के और समान वजन के बर्तन लेंगे, एक में रेती और दूसरे में पानी भरेंगे। अभी इन दोनों बर्तनों का तापमान समान है। दोनों बर्तनों को अब हम एक घंटे के लिए धूप में रखेंगे और ऐसा करते समय हम दोनों बर्तनों पर ढक्कन नहीं रखेंगे। एक घंटे के बाद हम इन दोनों बर्तनों का तापमान नापेंगे। क्या इन दोनों बर्तनों का तापमान समान है? रेती का तापमान पानी के तापमान से ज्यादा है। हमने दोनों बर्तनों को सूरज की समान ऊष्मा दी थी, फिर भी दोनों के तापमान में फर्क क्यों है? इसका कारण क्या हो सकता है? हम एक नई संकल्पना, विशिष्ट ताप या ऊष्मा के बारे में बात कर रहे हैं। विशिष्ट ऊष्मा उस विशिष्ट मात्रा में दी जाने वाली ऊष्मा को कहते हैं जो किसी पदार्थ को एक विशिष्ट तापमान तक ले जाने के लिए आवश्यक होती है। सामान्यतः ये ऊष्मा किसी भी पदार्थ के घनत्व की एक इकाई के समान होती है और तापमान में एक डिग्री से बढ़ोतरी होती है। ये विशिष्ट ऊष्मा हर एक पदार्थ के लिए अलग रहती है और उसका स्वरूप ऊर्जा का होता है। पानी के विशिष्ट ऊष्मा की मात्रा अधिक होती है। टार अर्थात डामर और रेती के विशिष्ट ऊष्मा की मात्रा कम होती है। इसका अर्थ है कि रेती और डामर के तापमान को एक डिग्री तक बढ़ाने के लिए कम मात्रा में ऊष्मा की आवश्यकता होती है। इसी वजह से रेती पानी की अपेक्षा अधिक गर्म होती है और डामर का रास्ता रेती से अधिक गर्म होता है। एसआई मापन पद्धति में विशिष्ट ऊष्मा की इकाई है जूल प्रति किलोग्राम डिग्री सेल्सियस और सीजीएस पद्धति में विशिष्ट ऊष्मा का मापन कैलोरी प्रति ग्राम डिग्री सेल्सियस होता है। वैज्ञानिकों ने पहले से ही हमारे लिए विविध पदार्थों की विशिष्ट ऊष्मा का मापन कर रखा है।
पानी के लिए ये एक कैलोरी प्रति ग्राम डिग्री सेल्सियस इतना है। इसका अर्थ ये है कि एक ग्राम पानी का तापमान एक अंश सेल्सियस तक बढ़ाने के लिए एक कैलोरी विशिष्ट ऊष्मा देनी होगी। एक कैलोरी अर्थात कितनी? हम ऊष्मा का सामान्यीकरण कर सकते हैं। यदि m वस्तु का द्रव्यमान है और हमें उस वस्तु का तापमान T शून्य अंश से T1 अंश तक बढ़ाना है तो इसके लिए आवश्यक ऊष्मा होगी द्रव्यमान अर्थात m गुणा विशिष्ट ऊष्मा जिसे हम C कहेंगे गुणा तापमान का अंतर जो हमें T1 को T0 घटाकर प्राप्त होगा। Q अर्थात आवश्यक ऊष्मा की मात्रा है। आपने कभी इस बात पर विचार किया है कि तेल जल्दी गर्म होता है लेकिन पानी उबालने में अधिक समय लगता है? इसका क्या कारण हो सकता है? चलिए अब हम एक और प्रयोग करते हैं जिससे हम विशिष्ट ऊष्मा की संकल्पना को अधिक अच्छी तरह से समझ सकेंगे। हम दो बर्तन लेंगे, एक में पानी भरेंगे और एक में तेल। दोनों का घनत्व 100 ग्राम होना चाहिए। दोनों द्रवों का इस समय समान तापमान है। हम दोनों बर्तनों में एक-एक थर्मामीटर रखेंगे जिससे उन बर्तनों को ऊष्मा देने के बाद हम उनके तापमान में हो रहे बदलाव का निरीक्षण कर सकें। 100 ग्राम पानी का तापमान बढ़ाने के लिए 2 मिनट 15 सेकंड इतना समय लगेगा और वही दूसरी ओर 100 ग्राम तेल का तापमान 70 डिग्री सेल्सियस से 80 डिग्री सेल्सियस तक पहुंचने के लिए 1 मिनट और 5 सेकंड का समय लगा। क्या आप बता सकते हैं कि ये किस बात का द्योतक है? तेल की विशिष्ट ऊष्मा पानी के विशिष्ट ऊष्मा से कम है। तेल का तापमान एक अंश से बढ़ाने के लिए पानी से कम मात्रा में ऊष्मा लगती है। सारांश, हमने आज विशिष्ट ऊष्मा इस महत्वपूर्ण संकल्पना के बारे में जाना। हमने प्रयोग द्वारा ये समझने की कोशिश की कि समान वातावरण में भी रेती पानी से अधिक गर्म क्यों होती है। आप इसी प्रयोग को उल्टे तरीके से भी कर सकते हैं और विविध पदार्थों को ठंडा होने के लिए कितना समय लगता है इसे जान सकते हैं।